हेलो दोस्तों, Dream of Bharat के यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। विश्व भूगोल की श्रृंखला में हम पुनः एक वीडियो लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित हैं और आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो है दक्षिण पश्चिम एशिया की प्रमुख श्रेणियाँ। आज का वीडियो है दक्षिण पश्चिम एशिया की प्रमुख श्रेणियाँ। लेकिन टॉपिक पे आने से पहले एक छोटा सा निवेदन है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये आज टॉप आज का जो टॉपिक है ये एग्जाम ऑफ व्यू की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम ऑफ व्यू की दृष्टि से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, यहाँ से हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो बिना समय गंवाए हुए आइए हम लोग अपने टॉपिक पे चलते हैं और देखते हैं कौन-कौन सी पर्वत श्रेणियाँ हैं और इनकी अवस्थिति क्या है। यदि हम बात करें पर्वत श्रेणियाँ की तो पहली पर्वत श्रेणी कौन सी है? एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी। कौन सी पर्वत श्रेणी है? एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी। यह उत्तर पश्चिम ईरान में स्थित है। यह कहाँ स्थित है? उत्तर पश्चिम ईरान में स्थित है और यह कैस्पियन सागर के दक्षिणी किनारे के पास विस्तृत है। यह कैस्पियन सागर के दक्षिणी किनारे के पास विस्तृत है और यह एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी, यह पर्वत श्रेणी यानी कि एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी यह जैग्रोस पर्वत श्रेणियों की तुलना में ऊंची है। यह पर्वत श्रेणी यानी कि एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी जो है यह जैग्रोस, यह जैग्रोस पर्वत श्रेणियों की तुलना में ऊंची है और एल्बुर्ज पर्वत का सर्वोच्च, एल्बुर्ज पर्वत का सर्वोच्च देमाबंद शिखर, एल्बुर्ज पर्वत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? देमाबंद शिखर है और जिसकी ऊंचाई पाँच हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर है। एल्बुर्ज पर्वत का सर्वोच्च शिखर जो है वह देमाबंद है। एल्बुर्ज पर्वत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो देमाबंद है, जिसकी ऊंचाई है पाँच हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर, पाँच हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर। और यह एक ज्वालामुखी पर्वत शिखर है। यह किस प्रकार का पर्वत शिखर है? तो यह एक ज्वालामुखी पर्वत शिखर है एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी। और यह देमाबंद जो है यह एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च श्रेणी है और इसकी ऊंचाई पाँच हज़ार छः सौ सड़सठ मीटर है, पाँच हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर है। ठीक है, और यदि हम मैप में देखें तो यह उत्तर पश्चिमी ईरान में स्थित है। उत्तर पश्चिमी यदि ईरान की बात करें तो आप मैप में ईरान को देख रहे होंगे। ईरान को उत्तर पश्चिम ये वाला जो बेल्ट है, इसका ये वाला जो बेल्ट है उत्तर पश्चिम का, तो उत्तर पश्चिम में ही स्थित है एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी। और इसका सर्वोच्च श्रेणी जो है वह कौन सा है? देमाबंद है, जिसकी ऊंचाई पाँच हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर है। जिसकी ऊंचाई कितनी है? पाँच हज़ार छः सौ सत्तावन मीटर। यह उत्तर पश्चिमी ईरान में स्थित है। इसके बाद है अगली पर्वत श्रेणी जैग्रोस पर्वत श्रेणी। अगली पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो अगली पर्वत श्रेणी है जैग्रोस पर्वत श्रेणी। और जैग्रोस पर्वत श्रेणी यह अल्पाइन काल की नवीन बलित पर्वत श्रेणी है।
जैग्रोस पर्वत श्रेणी किस काल की नवीन पर्वत श्रेणी है? तो यह अल्पाइन काल की है। जैग्रोस पर्वत श्रेणी यह अल्पाइन काल की एक नवीन पर्वत श्रेणी है और यह पश्चिमी ईरान में स्थित है। यह कहाँ स्थित है? तो यह पश्चिमी ईरान में स्थित है। यह अल्पाइन काल की एक नवीन पर्वत श्रेणी है और यह भी ईरान में स्थित है। और किस ईरान में स्थित है? ईरान के पश्चिमी भागों में स्थित है, पश्चिमी ईरान में स्थित है। और इसका अधिकांश तेल क्षेत्र, इसका जो ईरान का अधिकांश तेल क्षेत्र है वह इसी पर्वत के पदीय क्षेत्र में स्थित है। पदीय क्षेत्र का मतलब कि इस पर्वत का जो निचला भाग है, पर्वतों का जो निचला भाग है उसे पदीय, पर्वत का पदीय क्षेत्र कहा जाता है। तो पर्वत के पदीय क्षेत्रों में ही ईरान का जो ज़्यादातर तेल भंडार है तो वो जैग्रोस पर्वत श्रेणी के पदीय क्षेत्रों में ही स्थित है। और यह एल्बुर्ज एवं जैग्रोस, एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी और जैग्रोस पर्वत श्रेणी यह आर्मीनिया की गांठ में एक दूसरे से मिल जाती हैं। आर्मीनिया की गांठ में ही ये जो ये दोनों पर्वत श्रेणियाँ, जैग्रोस पर्वत श्रेणी और एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी, ये दोनों कहाँ मिलती हैं? तो ये दोनों आर्मीनिया की गांठ में एक दूसरे से मिल जाती हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि एल्बुर्ज पर्वत श्रेणी और जैग्रोस पर्वत श्रेणियाँ ये दोनों आपस में कहाँ मिलती हैं? तो ये दोनों पर्वत श्रेणियाँ आर्मीनिया की गांठ में, गांठ के पास आकर के जो है इसी में एक दूसरे से ये मिल जाती हैं। तो इसके बाद है मिल जाती हैं। और इसका जाटकू इसका सर्वोच्च पर्वत शिखर है। इसका जैग्रोस पर्वत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो जाटकू, जाटकू जो है इसका सर्वोच्च पर्वत शिखर है। जाटकू जैग्रोस पर्वत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। इसके बाद है टुडू श्रेणी। अगली कौन श्रेणी है? तो अगली है टुडू श्रेणी। इसकी बात करें तो यह साइप्रस द्वीप की मुख्य श्रेणी है। यह किसकी श्रेणी है? तो यह साइप्रस द्वीप की मुख्य श्रेणी है जिसमें तांबा व एस्बेस्टास का खनन होता है। टुडू श्रेणी में किस प्रकार के जो है खनिज पदार्थों का खनन होता है? तो तांबा एवं एस्बेस्टास, तांबा एवं एस्बेस्टास का जो खनन होता है वो किस श्रेणी में होता है? तो टुडू श्रेणी में। टुडू श्रेणी में किस प्रकार के खनिजों का खनन होता है? तो तांबा एवं एस्बेस्टास, तांबा एवं एस्बेस्टास जो है खनिज पदार्थों का खनन टुडू श्रेणी में होता है। और यह साइप्रस द्वीप की मुख्य श्रेणी है। यह साइप्रस द्वीप की मुख्य श्रेणी है। इसका सर्वोच्च शिखर माउंट ओलंपस है। इसका सर्वोच्च शिखर क्या है? Mount Olympus. तो यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, टुडू श्रेणी का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो टुडू श्रेणी का सर्वोच्च शिखर जो है वह है माउंट ओलंपस, माउंट ओलंपस। और यहाँ से किस प्रकार के खनिजों का खनन होता है? तो यहाँ पे तांबा और एस्बेस्टस, तांबा और एस्बेस्टास जो है इन खनिजों का जो है यहाँ खनन होता है। इसके बाद है पांटिक श्रेणी। अगली श्रेणी कौन सी है? तो अगली श्रेणी है पांटिक श्रेणी। और यह तुर्की के उत्तरी भागों में, यह तुर्की के उत्तरी भागों में स्थित है। और यह किस प्रकार का पर्वत है? तो यह एक मोड़दार पर्वत है। पांटिक पर्वत श्रेणी जो है यह तुर्की के उत्तरी भागों में स्थित है। और यह एक किस प्रकार का पर्वत श्रेणी है? तो यह एक मोड़दार पर्वत है, यह एक मोड़दार पर्वत है। अगर आप तुर्की को देख रहे होंगे मैप में, ये तुर्की की स्थिति है मैप में। उत्तर पश्चिम एशिया का यह देश है। तुर्की जो है यह उत्तर पश्चिम एशिया का देश है, यानी एशिया क्या कहा जाए तो ये एशिया और यूरोप दोनों में आता है, तो यानी यूरेशिया के अंतर्गत आता है। ये जो है तुर्की और रूस, तुर्की और रूस ये दोनों ऐसे देश हैं जो एशिया और यूरोप दोनों महाद्वीप में पड़ते हैं, जिसकी वजह से इन्हें यूरेशिया महाद्वीप के अंतर्गत रखा जाता है, एशिया प्लस यूरोप। यानी कि तुर्की जो है, तुर्की के, तुर्की के उत्तरी भाग में, उत्तरी भाग में यानी ये वाला जो बेल्ट है तुर्की का उत्तरी वाला बेल्ट जो है यहीं पे स्थित है पांटिक श्रेणी, जो मोड़दार पर्वत है। और यह, यह किस प्रकार की पर्वत श्रेणी का उदाहरण है? तो यह अल्पाइन पर्वतीकरण का उदाहरण है। यह किस प्रकार की पर्वत श्रेणी का उदाहरण है? तो अल्पाइन पर्वतीय श्रेणी, अल्पाइन जो है पर्वतीकरण का यह उदाहरण है, अल्पाइन पर्वतीकरण का उदाहरण है। और यह तुर्की के उत्तरी भाग में स्थित है। यह एक मोड़दार पर्वत है, यह एक मोड़दार पर्वत है। इसके बाद है टॉरेस पर्वत श्रेणी। अगली कौन सी श्रेणी है? अगली पर्वत श्रेणी है टॉरेस पर्वत श्रेणी। यह तुर्की के दक्षिणी भाग में स्थित है। टॉरेस पर्वत श्रेणी भी तुर्की के दक्षिणी भाग में स्थित है। टॉरेस पर्वत श्रेणी तुर्की के दक्षिणी भाग में स्थित है। यानी कि अगर हम तुर्की की बात करें तो तुर्की के दक्षिणी भाग जो है, ये तुर्की है और तुर्की का जो दक्षिणी भाग है तो तुर्की के दक्षिणी भाग वाले बेल्ट में जो है यहाँ पे टॉरेस पर्वत श्रेणी पाई जाती है। और यह भी अल्पाइन करण का ही उदाहरण है, अल्पाइन करण का ही यह उदाहरण है जो है, यह टॉरेंस जो है पर्वत श्रेणी है। टॉरेंस एवं पांटिक पर्वत, टॉरेंस एवं पांटिक जो पर्वत है, टॉरेस एवं पांटिक पर्वत श्रेणियाँ, टॉरेस एवं पांटिक पर्वत श्रेणियाँ जो हैं, इन श्रेणियों के मध्य अनातोलिया का पठार स्थित है। अनातोलिया का पठार कहाँ स्थित है? तो अनातोलिया का पठार तुर्की में स्थित है। यह विश्व प्रसिद्ध पठार है अनातोलिया का पठार। तो अनातोलिया का पठार जो है यह टॉरेस एवं पांटिक पर्वत श्रेणियाँ यह कहाँ स्थित हैं? तो यह जो है यह अनातोलिया के पठार के श्रेणियों के मध्य ही जो है कौन सी पट, कौन सा पठार स्थित है? तो अनातोलिया का पठार। इन दोनों टारेस एवं पांटिक पर्वत श्रेणियों के मध्य अनातोलिया का पठार स्थित है। पांटिक एवं टॉरेंस पर्वत, पांटिक एवं टॉरेंस पर्वत जो है यह आर्मेनिया गांठ में आपस में मिल जाती हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि टॉरेंस, पांटिक एवं टॉरेंस पर्वत श्रेणियाँ एक दूसरे से कहाँ आपस में आकर के मिलती हैं? तो ये जो आर्मेनिया गांठ है, आर्मेनिया गांठ, आर्मेनिया गांठ में ही आकर के दोनों एक दूसरे में आपस में ये मिल जाती हैं।
और यह इसका जो सर्वोच्च शिखर है वो है माउंट अरारात, यहीं पर स्थित है। माउंट अरारात जो है, माउंट अरारात ये भी एक प्रकार का क्या है, ये भी जो है यह एक प्रकार का पर्वत है, एक पर्वत है। और यह तुर्की का सर्वोच्च पर्वत शिखर भी है। यह जो है तुर्की का पर्वत सर्वोच्च पर्वत शिखर भी है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तुर्की का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो यह है माउंट अरारात। माउंट अरारात ये जो है तुर्की का एक सर्वोच्च पर्वत शिखर है, माउंट अरारात। इसके बाद है एजमन पर्वत। अगला पर्वत कौन सा है? एजमन पर्वत है। और यह इजराइल का सर्वोच्च सबसे ऊंचा पर्वत है। एजमन पर्वत इजराइल का सबसे ऊंचा पर्वत है। अगर इजराइल को आप मैप में देख रहे होंगे तो ये, ये इजराइल की स्थिति है, सीरिया से लगा हुआ है इजराइल। और यही जो है इसका सर्वोच्च सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो एजमन पर्वत है, इजराइल का सबसे ऊंचा पर्वत। और यह यहाँ समारिया एवं जुडिया, समारिया एवं जुडिया दो अन्य पर्वत भी यहीं इजराइल में ही स्थित हैं। इजराइल में भी समारिया और समारिया और जुडिया ये दो पर्वत जो है इजराइल में ही स्थित हैं। इसके बाद है गोलाली, इसके बाद है मकरान पर्वत। अगला कौन सा पर्वत है? मकरान पर्वत। यह ईरान के दक्षिण पूर्व में स्थित श्रेणी है। मकरान पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? तो मकरान पर्वत श्रेणी जो है ईरान के दक्षिण, दक्षिण पूर्व में स्थित है, यानी कि इस वाले बेल्ट में, इस वाले बेल्ट में जो है ईरान के यहीं पे इस बेल्ट में स्थित है। कौन सा पर्वत श्रेणी है? तो यह है मकरान पर्वत श्रेणी है। मकरान पर्वत जो है यह ईरान के दक्षिण पूर्व में स्थित पर्वत श्रेणी है। इसके बाद है गोलाली पर्वत श्रेणी। अगली कौन सी पर्वत श्रेणी है? तो अगली है गोलाली पर्वत श्रेणी। और यह पर्वत इजराइल में स्थित है। गोलाली पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? तो गोलाली पर्वत कहाँ स्थित है? इजराइल में। इजराइल, यही है इजराइल। इजराइल जो है यहाँ कौन सा पर्वत श्रेणी स्थित है? तो यह जो है गोलाली पर्वत श्रेणी यह इजराइल में ही स्थित है, इजराइल में ही स्थित है। इजराइल की राजधानी जो है यरूशलेम है। यरूशलेम, यरूशलेम जो है यह तीन, तीन जो है धर्मों की प्रमुख धार्मिक स्थली भी है। इजराइल की राजधानी यरूशलेम जो है यह तीन प्रमुख धर्मों के संस्कृति का जो है स्थल केंद्र भी है। इसके बाद है अरारात पर्वत श्रेणी। अगला कौन सा पर्वत श्रेणी है? अगला है अरारात पर्वत श्रेणी। और यह तुर्की में स्थित पर्वत श्रेणी है। यह कहाँ स्थित है? तो यह तुर्की में स्थित पर्वत श्रेणी है और यह उत्तर पूर्वी तुर्की में है। यह कहाँ स्थित है? तो यह उत्तर पूर्वी तुर्की में है और यह एक शांत, शांत ज्वालामुखी का क्षेत्र है। यह किस प्रकार का क्षेत्र है? तो यह एक शांत प्रकार की ज्वालामुखी, शांत प्रकार का जो है ज्वालामुखी है और यह तुर्की के उत्तर पूर्वी तुर्की में स्थित है। उत्तर पूर्वी तुर्की में, यानी ये वाला जो बेल्ट है तुर्की का, सॉरी ये वाला जो बेल्ट है तुर्की का, ये उत्तर पूर्वी जो बेल्ट है इन्हीं बेल्ट में पाया जाता है अरा, अरारात पर्वत श्रेणी। अरारात पर्वत श्रेणी जो है यह उत्तर पूर्वी तुर्की में पाया जाता है और यह उत्तर पूर्वी तुर्की में स्थित है और यह एक शांत प्रकार का ज्वालामुखी है और जहाँ सदैव जो सदैव बर्फ से ढका रहता है। शांत ज्वालामुखी होता है, शांत ज्वालामुखी है यह और यह सदैव पर्वत से ढका रहता है, यह सदैव पर्वत से ढका रहता है। इसके बाद है कुर्दिस्तान पर्वत श्रेणी। अगली पर्वत श्रेणी कौन सी है? अगली पर्वत श्रेणी है कुर्दिस्तान पर्वत श्रेणी और यह इराक में स्थित है। यह कहाँ स्थित है? इराक में स्थित है और इराक की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी भी है। इराक की सर्वोच्च ऊंची पर्वत श्रेणी भी है कुर्दिस्तान। अगर इराक की बात करें तो ये आप मैप में देख रहे होंगे, ये इराक है, इराक और इराक की सर्वोच्च सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कुर्दिस्तान पर्वत श्रेणी ही सर्वोच्च सबसे ऊंची चोटी है और यह जो है इराक में स्थित है। इसके बाद है आसिर श्रेणी। अगली कौन सी श्रेणी है? तो अगली है आसिर श्रेणी और यह पश्चिमी अरब में स्थित है श्रेणी है। यह कहाँ स्थित है? तो यह पश्चिमी अरब में स्थित पर्वत श्रेणी है जो उत्तर से दक्षिण दिशा में विस्तृत है। जो कहाँ विस्तृत है? जो उत्तर से दक्षिण दिशा में विस्तृत है। इस तरह से हमने पूरे टॉपिक को पूरा डिटेल से जो है कवर किया। इस तरह से आज का जो टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। अब इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। जय भारत, जय हिंद।